अच्छे इस वीडियो में हम जल्दी से जो है वो कॉन्टरपोसिशन के हवाले से बात कर लेते हैं, लेकिन हम इसको एक डऽेन आंगल से देखेंगे एक दूसरी वीडियो में के कॉंटरपोसिशन को हम लूग प्रेडियूस करेंगे कनवरजियन और आबर्जियन से सो कॉंटर पूजिशन इसके स्टेप देख लेते हैं कि यह इमिजिट इंफरेंस है और इन रूल्स के मताबिक हम लोग को यह करते हैं कर अफट हिलेरों करका आफ सुप्रेथमाि सकी हैं छाच्झ आपसать को देखंक की जा मताव कोए पूजिशन पापी सब्सक्का इसके सब्सक्राइबisiert है तो जो rule के मताबक s जो है को replace होगा by the complement of subject term और जो predicate term है वो replace होगा by the complement of subject term तो simple हो गया, ये non-p आ गया, ये non-s आ गया तो subject term को non-p के साथ आपने replace करना है और predicate term को non-s के साथ replace करना है तो ये हमारे पस contrapositive आ जाएगा in proposition का, right तो इनको हम सिर्फ यहाँ पर मैंने rule डिसकस करने थे अगली जो वीडियो में होगी उसके अंदर हम लोग ये देखेंगे के conversion और aversion को हम लोग कैसे apply करें तो contraposition हमारे पास सामने आ जाती है और वहीं पर हम लोग देखेंगे किस तरीके से जो हमारे पास जो प्रापोजिशन्स हैं लॉजिकल एक्विलेंट होती हैं कर नहीं होती हैं झाल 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 झाल